वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप कंफ्यूज हैं कि कौन सी गाड़ी आपको खरीदनी चाहिए, क्या है आपका बजट, क्योंकि बजट के हिसाब से ही तो हम आपको गाड़ी बताएंगे ना, तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर जो लिंक है वहां पर जाकर के सवाल पूछिए। आपकी कंडीशन देखते हुए, आपके हिसाब से, आपकी पोजीशन को देखते हुए हम आपकी गाड़ी सजेस्ट करेंगे, ठीक है। और 24 घंटे के अंदर अंदर आपको जवाब दिया जाएगा। यार आप ये बात तो मानते हो ना कि अलग अलग लोगों की अलग अलग रिक्वायरमेंट होते हैं, तो कुछ एक ऐसे ही लोग हैं जिनको एक अपनी गाड़ी के अंदर रिच फील चाहिए, छोटी गाड़ी चाहिए, बेहद प्रैक्टिकल गाड़ी चाहिए और लगभग सारे के सारे उसके अंदर फीचर चाहिए, इनफैक्ट बड़ी गाड़ियों वाले फीचर चाहिए। और फीचर्स के हिसाब से अगर देखा जाए तो ये एक ऐसी गाड़ी है भैया जो कि सेगमेंट के अंदर काफी कुछ ऐसे फीचर देती है जो कि और दूसरी गाड़ियां नहीं देती हैं। मैं बात कर रहा हूं Kia Sonet की, और ये जो है ये सेवन स्पीड DCT है, GT line. खैर इसके अंदर क्या अलग से फीचर्स दिए जाते हैं जो कि हमें बेहद प्रैक्टिकल लगे। एक तो इसके अंदर फ्रंट पार्किंग सेंसर आ जाता है, दूसरी गाड़ी नहीं देती। इसके अंदर आजकल के हिसाब से वेंटिलेटेड सीट आ जाती है, बेहद प्रैक्टिकल फीचर है। पीछे वाले दरवाजों के अंदर सनशेड दिए गए हैं। और जो सबसे तगड़ा आज के दिन काम का फीचर मेरे को क्या लग रहा है भैया, आपकी चाबी से ही पूरी की पूरी गाड़ी जो है वो स्टार्ट हो जाती है। जैसे कि गाड़ी को करा लॉक और यहां पर आपने होल्ड बटन को थोड़ी देर के लिए दबाया, गाड़ी आपकी स्टार्ट हो जाएगी, गाड़ी आपकी स्टार्ट हो जाएगी। मेरे जैसे बंदे तो इसका यूज मेनली गर्मियों के अंदर करेंगे कि घर में बैठे बैठे ये पार्किंग के अंदर आपकी गाड़ी को आपने स्टार्ट कर दिया ताकि अंदर की पूरी की पूरी कैबिन ठंडी हो जाए। और अगर आपका किसी दोस्त ने यहाँ पे छेड़खानी कर दी तो आप होल्ड बटन दबाइए इसको, गाड़ी आपकी दोबारा से बंद हो जाएगी। आजकल के हिसाब से ना ये गाड़ियां काफी प्रैक्टिकल हो जाती है। एक तो स्पेस के अंदर बहुत ही कम जगह घेरती है, दूसरा ये ऊंची ग्राउंड क्लियरेंस आती है, लगभग 205 ग्राउंड क्लियरेंस आती है। 16 इंच का इसके अंदर टायर दिया गया है, 215 60 R 16 का जो है इसके अंदर टायर प्रोफाइल है। और बूट स्पेस भी अच्छा खासा दिया गया है अगर घुमंतु किस्म के इंसान वगैरह हैं तो। यहाँ पर मेरे ख्याल से इसका तीन सौ बानवे लीटर का जो है वो बूट स्पेस है। लेकिन जैसे हमने ये खोला तो हमें पता चला कि भैया इसमें 60-40 जो है ना वो सीट नहीं दी गई है, जो कि यहाँ पर एक कमी हमें जरूर लगी। फीचर्स नो डाउट इस गाड़ी के अंदर भर भर करके दिए गए हैं, इनफैक्ट कुछ ज्यादा ही दिए गए हैं, लेकिन सारा का सारा पैसा जो होता है वो Drive के ऊपर होता है कि गाड़ी चलती कैसी, डिसाइडिंग फैक्टर वही चीज आती है, ठीक है। तो हम आपको बताते हैं कि ये गाड़ी आपके लिए बनी है कि नहीं बनी है। चलिए आप अंदर आइए। अब देखिए अंदर जैसे ही मतलब चलाने से पहले एक चीज मैं आपको बता दूं कि अंदर जो है ना कैबिन का बड़ा ही रिच फील आता है यार। इनफैक्ट पूरे सेगमेंट के अंदर अगर मैं प्लास्टिक क्वालिटी की बात करूं ना तो इस गाड़ी की आपको काफी ज्यादा अच्छी लगने वाली है। फिट एंड फिनिश बेहद गजब का दिया गया। लेकिन उससे भी तगड़ी चीज मैं आपको बताता हूं कि क्या है भैया इसके अंदर, वो है ये, ये है इसका इंफोटेनमेंट। ये देख रहे हो आप, मतलब कि इतना तगड़ा टच रिस्पॉन्स है ना इसका, बेहद आपको अच्छा लगने वाला है। और सारे काम के फीचर तो हैं ही हैं इसके अंदर, लेकिन जो सबसे बड़ी चीज होती है कि भैया इंफोटेनमेंट के साथ साथ आपको आवाज जो मिल रही है ना वो गजब की मिल रही है। इसके अंदर आपको बोस जो है ना उसके स्पीकर्स दिए गए हैं, उसका सिस्टम आपको मिलने वाला है, गजब का जो है ना आपको मिलने वाला है। बाहर से कुछ भी करवाने की जरूरत नहीं है, अच्छी धमाकेदार लो हाई मीडियम बीट्स जो है ना वो सारे के सारे बहुत ही प्रॉपर ढंग से आते हैं। एक और चीज मैं आपको बताऊं, जो ये चीज चीज पोर्शन दिया गया है ना बॉटल होल्डर वगैरह, ये आपका जो है मूड लाइटिंग के साथ में बेहद गजब का लगता है रात को। तो इसके अंदर एक ऐसा है, ये देख साउंड मोड लैंप्स जो है ना वो दिया गया है यहाँ पर, तो उसके अकॉर्डिंग जो है ये थीम वगैरह आप अपने हिसाब से चूज कर लीजिए, ठीक है। कलर थीम वगैरह मूड के हिसाब से भी आप जो है वो चेंज कर सकते हैं। वैसे भाई दोस्तों गाड़ी चाहे जो हो, लेकिन हमारी फेवरेट फ्रेग्रेंस के बिना हम Drive करें ऐसा हो सकता है क्या? नहीं। तो आज हम करेंगे भैया इन्वॉल्व का सैंडलवुड जो है वो फ्रेग्रेंस जो हम यूज करने वाले हैं। सैंडलवुड मतलब कि इंडिया जिसके लिए जाना जाता है चंदन की खुशबू के लिए, और चंदन की खुशबू जैसे ही आती है पूरा का पूरा माहौल ऐसे काम एकदम शांत सा हो जाता है, बढ़िया, और इतना फ्रेश जो है ना वो आपको लगने वाला है। चलिए मैं आपको बता ही देता हूँ, दिखाई देता हूँ। यहाँ पर जो है इसका ये टैग लगा देते हैं भैया, और तो ये जो है ये सैंडलवुड का हमने बोतल निकाली इन्वॉल्व की, और यहाँ पर सिर्फ एक या दो स्प्रे आप कर दीजिए, पूरी की पूरी गाड़ी ऐसे चंदन नुमा हो जाएगी बिल्कुल। यार है तो सही यार, सच में बहुत ही मज़ेदार है, और लगभग लगभग दो महीने तक चल जाएगा, तीन महीने भी चल सकता है। इनफैक्ट मैं आप लोगों को पता है फ्रेग्रेंस जो है हर एक आपको बताता हूं ताकि आप अपने टेस्ट के हिसाब से जो है ना वो चूज कर सके। फ्रेग्रेंस जो है इनका नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने लिंक दे दिया है, जा करके ले लीजिए। लगभग टेन परसेंट का आपको पूरा का पूरा डिस्काउंट मिलेगा पूरी वेबसाइट पे अगर आप Man And Motor coupon code लगाते हैं तो। अब बात करते हैं चलाने की, और चलाने से याद आया कि सबसे पहली जो चीज़ आती है वो आती है स्टेयरिंग। तो स्टेयरिंग भी आपको अच्छा लगेगा, फ्लैट बॉटम स्टेयरिंग दिया गया है। और रही बात स्विचेस वगैरह की, वो भी आपको डिसेंट लगने वाले हैं यहाँ पर। वैसे ना इसके अंदर पैडल शिफ्टर दिया गया है। अब चलते हैं भैया, वेंटिलेटेड सीट जो है वो मैंने ऑन कर ली है और काफ़ी मज़ा आ रहा है। <laughs> इसके अंदर एक चीज़ होनी चाहिए थी यार, ये जो है ना आ, वैसे तो ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं, लेकिन यार 360 अगर होता तो ज़्यादा बेहतर चीज़ होती यार, 360 और होना चाहिए था। एक चीज़, एक अच्छी बात ये है कि यहाँ पर जो है ना ये बताता है, अगर किधर के कॉर्नर पास में है तो वो दिखाएगा, यहाँ पर बताएगा कि यार भैया ये वाला जो कॉर्नर है ना वहाँ पे टच होने वाली है चीज़ कोई भी। इस गाड़ी के अंदर आपको ड्राइविंग मोड मिलते हैं, यहाँ पर आप जाओगे, ठीक है, आपको स्पोर्ट्स मोड में चलानी है, इको के अंदर चलानी है, नॉर्मल के अंदर चलानी है। ज़्यादातर लोग जो है वो मेरे ख्याल से इको में चलाना पसंद करेंगे, क्योंकि स्पोर्ट्स में बहुत ज़्यादा एवरेज नहीं निकालेगी आपकी ये। जो भी हमने टेस्ट किया है उस हिसाब से ये 10 से 12 की एवरेज जो है ना वो निकाल रही थी गाड़ी हमारे टेस्ट के अंदर तो। और साथ के साथ जो है वो इसका अगर ट्रैक्शन की बात करते हैं तो इसके अंदर और भी मोड दिए गए हैं ड्राइविंग के, मतलब कि Drive मोड तो है ही है, ट्रैक्शन के हिसाब से यहाँ पर मड मोड दिया गया, सैंड मोड दिया गया, स्नो मोड जो है वो भी दिया गया है। तो ये एक बेहतर बात है जो कि दूसरी सेगमेंट के अंदर शायद नहीं आती है ये चीज़ें, क्योंकि ये सेवन स्पीड DCT है, साथ में GT Line है, तो अपना करेक्टर जो है वो दिखा रही है भाई गाड़ी। वैसे ठीक है। मुझे हमेशा से ही जो है ना वो नॉर्मल हैचबैक वगैरह से ज़्यादा कहीं ज़्यादा बढ़िया ये प्रैक्टिकल डिसीजन लगते हैं, जो कि एक Compact SUV होती है ना। इनके अंदर जो है विजिबिलिटी वगैरह जो है वो बहुत ही प्यारी होती है, आपका ड्राइविंग कॉन्फिडेंस जो है वो बढ़ा देती है। और मेरे जैसे हाइट के हिसाब से तो बोनेट अच्छे तरीके से विजिबल है, यहाँ पर अच्छे तरीके से दिखाई दे रहा है। तेज स्पीड जैसे अभी हंड्रेड के ऊपर चल रहे हैं, स्टेयरिंग के अंदर जो है ना वो एक हार्ड आपको हल्का हल्का फील होना शुरू हो जाएगा थोड़ा सा, ये चीज़ तो है। स्लो स्पीड में काफ़ी आपको लाइट लगने वाला है, उसमें भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मुझे एक चीज़ की, क्योंकि मैं मतलब कि काफ़ी टाइम से इसको चला रहा था, तो मैंने जाम वगैरह के अंदर भी इसको चला करके देखा, थोड़ा सा ये चीज़ है, एक थोड़ा सा ना आपको डिले लगेगा जैसे ही आप मतलब कि एक्सलेट करते हो, तुरंत की तुरंत तो नहीं भागती, जैसे कि अब आया है इसके अंदर पंच, मतलब कि मैंने काफ़ी पहले प्रेस कर दिया था उसको, तो वो वाली चीज़ आपको लगने वाली है। कुछ टाइम के अंदर हो सकता है आपको आदत हो जाए, लेकिन मुझे ये कोई चीज़ सही नहीं लगी। काम की चीज़ है यार, जैसे सामने से ट्रक गया ना मेरे, तो इसके सेंसर ने बता दिया भाई मेरे को। इस सेगमेंट में आपको सबसे ज़्यादा खूबसूरत कौन सी गाड़ी लगती है? क्योंकि ये काफ़ी अव्वल आती है भैया अगर एक डिज़ाइन की बात करते हो ना, और शुरुआत से ही है ये इसका हिसाब किताब। जब क्योंकि वेन्यू आई थी, ये आई थी, तो वेन्यू भी लोगों ने काफ़ी ली थी, लेकिन इसका प्लस पॉइंट तगड़ा यही था कि भैया ये उससे ज़्यादा चौड़ी दिखाई देती थी, थी भी ये एक्चुअल के अंदर, और बढ़िया भी लुक थी। देखो मैं जैसे कि अभी ओवरटेक करूँगा, ठीक है, और मैंने अभी रेस दी और अब ये जा करके स्टार्ट हुआ है। देखो यार है ये थ्री सिलेंडर, ठीक है, लेकिन मतलब कि अंदर जो है ना वो साउंड फील नहीं हो रही भाई ज़्यादा। एक चीज़ मैं आपको बताऊं, ये बहुत बढ़िया बात है, मतलब कि गाड़ी आपको काफ़ी साइलेंट लगने वाली है। सस्पेंशन जो है वो मेरे को इस गाड़ी के अच्छे लग रहे हैं बल्कि, ठीक है। मेरी स्टिफनेस की जो है वो परिभाषा चेंज कर दी जब जैसे कि वी डब्ल्यू की गाड़ियां जब से चलाई है ना, तो तब से स्टिफ हम उनको बताते हैं। इसके बाद तो ये जो है ना वो ठीक डिसेंट जो है ना तरीके से काम कर रहा है सारा हिसाब किताब, आपको कोई भी समस्या नहीं आएगी सस्पेंशन से रिलेटेड। तो मुझे इस गाड़ी की जो सबसे सही चीज़ लगी ना वो है इसका थाई सपोर्ट, स्पेशली आगे जो है ना वो भरपूर थाई सपोर्ट जो है ना बढ़िया दे रखा है इसके अंदर, कोई दिक्कत वगैरह होगी नहीं। देखो एक दो चीज़ मैं यहाँ पर आपसे बात करना चाहूँगा कि अगर ये गाड़ी ले रहे हो, ठीक है, और परफॉर्मेंस के हिसाब से आप देख रहे हो, ठीक है, परफॉर्मेंस अच्छी निकाल करके देगी आपको, ठीक है, लेकिन जो भगाओगे और वो सारी चीज़ें ना, तो एवरेज आपको बहुत ज़्यादा आप इससे उम्मीद मत करना, लगभग लगभग दस के आसपास के आप इससे उम्मीद कर लेना, ठीक है। जैसे आप भगाते भगाते हो तो इस गाड़ी का थोड़ा सा फन करोगे तो फन टू Drive है ये गाड़ी, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। लेकिन वहीं पर जो इसका सेवन स्पीड DCT वगैरह जो दिया हुआ है ना, वो उसके अंदर यार मेरे को थोड़ा सा लैग लग रहा है, ठीक है, तो वो थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट की ज़रूर गुंजाइश है।
इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं है। ये आ, मुझे आपको चीज़ बतानी थी। और एक और चीज़ मैं यहाँ पर फील कर रहा हूँ कि आपको अंदर बैठ करके ना एक एक बड़ी गाड़ी का सा थोड़ा सा एहसास ज़रूर होगा, स्पेशली इस वाले एरिया के अंदर आपको लगेगा, और थोड़ा सा रिच, इसीलिए मैं कह रहा था शुरुआत के अंदर भी आपको बताया था, बड़ी ही रिच कैबिन जो है ना वो आपको लगने वाली है। ख़ास तौर पर ये वाला जो हिस्सा है ना ये आपको काफ़ी अच्छा लगने वाला है। एक प्रॉपर चौकोर सा जो है यहाँ पर थीम सा जो है ना वो क्रिएट कर रही है गाड़ी। कंपटीशन के हिसाब से इस गाड़ी का प्लस पॉइंट पता है क्या है, जैसा आपको चाहिए उस हिसाब से आपको गाड़ी मिलेगी। भैया आपको पेट्रोल चाहिए, ठीक है जी पेट्रोल है, आपको डीजल चाहिए डीजल भी आपको मिलेगी। पेट्रोल के अंदर भैया आपको आईएमटी चाहिए वो भी मिलेगा आपको, ठीक है। डीजल के अंदर ऑटोमेटिक चाहिए आपको वो भी मिलेगा। साथ के साथ अगर ये वाला चाहिए आपको सेवन स्पीड डीसीटी चाहिए तो ये भी, तो मतलब वेरिएंट देख रहे हो, वैरायटी आप देख रहे हो कि कितने ज़्यादा आपको चॉइसेस हो जाती हैं। जहाँ दूसरा अगर कंपटीशन की बात करें तो सिर्फ आपको पेट्रोल के अंदर मिलता है, कोई आपको सिर्फ एक ही तरीके का ऑटोमेटिक देता है, नहीं ऐसा कुछ नहीं है। आप थोड़े से पैसे लगाओ, आपको मतलब चालीस पचास हज़ार रुपये के आसपास आपको एक्स्ट्रा देने पड़ते हैं और आईएमटी आ जाता है, तो एक अच्छी बात है। ब्रेक बाइट के तो कहने ही क्या है, देखो आप, मतलब कि गजब की ब्रेक बाइट है भाई साहब। हाँ मतलब मानते हैं कि ऑटोमेटिक वगैरह के अंदर ब्रेक बाइट अच्छी होती है, लेकिन इसकी तो ये देख रहे हो आप, मतलब कि जाम। <laughs> इस गाड़ी के अंदर जो है ना वो ब्लाइंड स्पॉट क्रिएट नहीं होता है ज़्यादा, है ना, ये एक अच्छी बात है। ये जब आप रखते हैं गाड़ी तो छोटी छोटी बातें ना आपको पता चलती हैं गाड़ी के बारे में। और साथ के साथ सेफ्टी की भी बात कर लेते हैं तो लगभग हर एक फीचर इसके अंदर दिया गया है सेफ्टी से रिलेटेड, चाहे वो छः एयरबैग हो, हिल होल्ड वगैरह जो है वो भी आपका आता है, ट्रैक्शन कंट्रोल वगैरह आपका आता है, और वैसे और भी सारे अलग से फीचर भी है, टीपीएमएस वगैरह भी है इसके अंदर। किसी भी गाड़ी की, मैं किसी भी गाड़ी की बात कर रहा हूँ, किसी भी गाड़ी की अगर एसी की परफॉर्मेंस को डबल करना हो ना, ये आप लोगों के लिए है, अगर कोई दूसरे वो देख रहे हैं तो भैया वेंटिलेटेड सीट दे दो, क्योंकि मेन जो चीज़ है वो तो यही चीज़ होता है ना कि आपको भाई ठंडा करना है, इंसान को फील ठंडी आनी चाहिए, ठीक है, तो वो वाली चीज़ तो वो यहाँ पर है। वैसे इसकी एसी की वैसे वेंट्स वगैरह की जो है ना वो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस जो है आपको मिलेगी, एसी की परफॉर्मेंस में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कंफर्ट के हिसाब से आगे वाली सीटों पे आपको कोई दिक्कत वाली बात नहीं लगेगी, ठीक है। लेकिन अगर एक ओवरऑल हम स्पेस की बात करते हैं तो इस सेगमेंट के अंदर जो है ना वो थोड़ी सी स्पेसियस गाड़ी है, इसकी बजाय आपको मिल जाएंगी। गाड़ी तो देखो ये बिल्कुल नई है क्योंकि हज़ार किलोमीटर ही चली है ये गाड़ी, तो इस हिसाब से, लेकिन क्योंकि इनकी फिट एंड फिनिश वगैरह भी काफ़ी अच्छी होती है, मेरे को लगता नहीं है कि इसके अंदर कोई रैटलिंग नॉइस वगैरह आएगी, मतलब लंबे टाइम तक। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो, और मैं एक बार फिर से बात बताना चाहता हूँ कि ये गाड़ी किन लोगों के लिए है। अगेन जो एक फीचर लवर हैं, जिनको फीचर अपनी गाड़ी के अंदर पूरे पूरे चाहिए भैया, उनको बाहर से कुछ भी नहीं करवाना है, एक रिच कैबिन आपको चाहिए, अच्छी लुक के साथ में गाड़ी चाहिए, और परफॉर्मेंस भी जो है वो डिसेंट देती है भैया, बढ़िया परफॉर्मेंस देती है। थोड़ा सा जो है इनका जो ये सेवन स्पीड वाला डीसीटी है इसमें थोड़ी सी इंप्रूवमेंट की गुंजाइश है, ठीक है, ये थोड़ा सा लैग जो है ना इसको और हटा दें तो मज़ा ही आ जाएगा फिर तो। हाँ, एवरेज का थोड़ा सा ध्यान रखना, अगर आप इसको फन के हिसाब से थोड़ा सा लेना चाहें तो ये जो है एवरेज इतनी ज़्यादा नहीं निकालेगी आपकी, ठीक है। तो नीचे कमेंट्स में जरूर बताना दोस्तों कि वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, ठीक है। तो मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसी मैसेज के साथ कि अगर आप फोर व्हीलर चलाते हैं तो सीट बेल्ट जरूर पहननी है, और अगर आप टू व्हीलर चलाते हैं तो हेलमेट जरूर पहनना। जय हिंद, जय भारत।